प्यारे दोस्तों नमस्कार, मैं संदीप मिश्रा आप सभी के बीच 25 क्वेश्चन लेकर के आया हूँ जो आपके टेस्ट सीरीज के रूप में हैं। इनको बड़ा ध्यान से देखिए आप लोग और शुरू से लास्ट तक पूरा क्वेश्चन देखिए और फिर मुझे बताइए, ज़रूर बताना कि ये क्वेश्चन आपको कैसा लगा। ये अभी तक मैंने तीन वीडियो के माध्यम से सौ क्वेश्चन हल करवा दिया हूँ। ये 25 क्वेश्चन है तो आज मेरा 125 क्वेश्चन की एक टेस्ट सीरीज यहाँ कंप्लीट हो जाएगी। आप लोग जुड़ना चाहते हैं मुझसे तो ऑनलाइन क्लास भी चल रही है, आप जुड़ भी सकते हैं। मेरे पर्सनल नंबर पे आप लोग कमेंट कर सकते हैं। आज जो है देखा जाए कि कल मैं सौ नंबर तक क्वेश्चन की चर्चा कर लिया था। 101 नंबर क्वेश्चन का था कि सारनाथ कहाँ है, तो आप लोग जानते हैं सारनाथ की बात हो तो यह उत्तर प्रदेश में है, वाराणसी ज़िले के पास है, वाराणसी में है कह सकते हैं। आगे जो है अब मैं आपसे चर्चा करते हुए आगे बढ़ता हूँ। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 102 आप देख रहे होंगे, इसमें लिखा हुआ है कठपुतली के कला विस्तार, कठपुतली के कला विस्तार की बात किया जाए तो विस्तार एवं विकास की बात किया जाए तो किस संस्थान ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। यहाँ पर संस्थान की बात है भैया, तो देखा जाए कठपुतली के विकास की, तो यहाँ कह रहा है आप लोग भी ए बी सी डी करके यहाँ पर उत्तर दे सकते हैं। पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र उदयपुर का नाम ले रहा है। अगला है जवाहर कला केंद्र जयपुर कह रहा है, भारतीय लोक कला मंडल उदयपुर कह रहे हैं, या रूपायन संस्थान जोधपुर कह रहे हैं। इनमें से कौन सा संस्थान है जो कठपुतली कला के विस्तार एवं विकास हेतु कार्य कर रहा है, महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है? तो आपको जानकर खुशी होगी कि यह कठपुतली कला के विस्तार एवं विकास के लिए जो कार्य कर रहा है, भारतीय लोक कला मंडल उदयपुर का नाम लिया जाता है। इसको आप लोग टिक कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 103 की बात करें, कह रहा है कि डमरू मुख्य रूप से किसका वाद्य यंत्र है। आप जानते हैं कि वाद्य यंत्र से भी संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, पुटअप किए जाते हैं, तो इसलिए आप इस प्रकार के क्वेश्चन को बड़े ध्यान से सुनिए और पढ़िए। गणेश का है कि विष्णु का है कि शिव का है कि राम का है? जल्दी से आप लोग उत्तर दें।
तो यहाँ पर भैया डमरू मुख्य रूप से बात की गई है। डमरू की बात हो तो मुख्य रूप से ये आपके शिव जी का वाद्य यंत्र है, आपको मालूम होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 104 की बात किया जाए, चूहा किसकी सवारी है? कहना है कि जो चूहा है वो किसकी सवारी है? गणेश, कार्तिकेय, शिव या पार्वती? चूहा की बात किया जाए तो आपको मालूम होगा कि ये गणेश जी की सवारी है। चलिए भैया यहाँ पर कार्तिकेय जी की बात है, तो कार्तिकेय जी की कौन सी सवारी है जल्दी से बताएं मुझे। कार्तिकेय जी की बात हो तो कौन सी सवारी है? कार्तिकेय की सवारी की बात किया जाए तो किसका नाम लिया जाता है? मोर का। चलिए अगला क्वेश्चन बताइए, शिव की बात किया जाए तो नंदी का नाम लिया जाता है। अब पार्वती का क्या है ये मुझे कमेंट बॉक्स में आप लोगों को बताना है। इसी प्रकार से भैया जैसे 103 नंबर क्वेश्चन में बात किया गया कि डमरू मुख्य रूप से किसका वाद्य यंत्र है? शिव जी का था, तो गणेश का क्या होगा, विष्णु का क्या होगा, ये भी आप मुझे बता सकते हैं। अगला क्वेश्चन 105 की बात किया जाए तो आपके सामने स्क्रीन पर चमकता दमकता हुआ जो क्वेश्चन है 105 नंबर आपको दिखाई दे रहा होगा। कह रहा है कि चंदन काष्ठ, काष्ठ मतलब लकड़ी की कलाकृतियों के लिए प्रसिद्ध स्थान राजस्थान का कौन सा है? जो चंदन की लकड़ी की कलाकृतियों के लिए जाना जाता है उसका क्या नाम है? जयपुर है कि उदयपुर है कि बीकानेर है कि इनमें से कोई नहीं है? जल्दी से बताएं यहाँ पर क्या सही होगा क्वेश्चन नंबर 105 का। तो प्यारे दोस्तों 105 की बात किया जाए, कह रहा है कि चंदन काष्ठ कलाकृतियों के लिए प्रसिद्ध स्थान राजस्थान का कौन सा है? जयपुर, उदयपुर, बीकानेर या इनमें से कोई नहीं। तो 105 की जब मैं बात करता हूँ तो आपका वहाँ पर जो सही होता है जयपुर का नाम लिया जाता है। जयपुर जो है अपनी चंदन की कलाकृतियों के लिए इसका नाम लिया जाता है। ये चीज़ आप लोग बिल्कुल क्लियर सी बात है, क्लियर कर लीजिए भैया। अगला क्वेश्चन है भैया छः नंबर। छः नंबर क्वेश्चन की बात हो तो आपको मालूम होगा साथिया का संबंध माना जाता है, कहाँ से माना जाता है? 106 नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि साथिया का संबंध माना जाता है उत्तर प्रदेश से, बिहार से, गुजरात, यहाँ पर ता लिखा जाएगा गुजरात या इनमें से कोई नहीं। तो बताएं यहाँ पर क्या सही होगा। तो यहाँ पर जो साथिया का संबंध है आपको मालूम होगा गुजरात से है। गुजरात की बात किया जाए बेटा सिंधु घाटी सभ्यता के बहुत सारे स्थल यहाँ से मिले हैं, जैसे लोथल, धौलावीरा। अब लोथल धौलावीरा की बात है तो कौन से नदी के किनारे हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख करके मुझे बताना। ये सब चीज़ें बड़े अच्छे से आपको करना चाहिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है जब ऐसा काम करते रहते हैं आप तो। अगला है क्वेश्चन नंबर 107, रंगोली कहाँ की लोक कला है? जो रंगोली है वो कहाँ की लोक कला है? बिहार की, महाराष्ट्र की, गोवा की या इनमें से कोई नहीं? रंगोली की बात किया जाए, 107 नंबर क्वेश्चन की बात है तो इसमें भैया महाराष्ट्र सही होगा। ये महाराष्ट्र की बहुत ही महत्वपूर्ण लोक कला है, इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखा जाए कि जब हम महाराष्ट्र की बात करते हैं तो ये आपके लिए महाराष्ट्र बिल्कुल क्लियर है, इसको आप लोग सही कर लीजिए। इसी के साथ देखा जाए क्वेश्चन नंबर 108 की बात करते हैं। कह रहा है कि बेटा सियनिया की चित्रकला का पितामह किसे कहा जाता है? सियनिया की बात हो, जियोत्तो को, बेरुशियो को, घिरलैंडियो को या दुसियो को, इनमें से क्या सही है आप लोग कमेंट बॉक्स में लिखिए। मैं आपके कमेंट बॉक्स का कमेंट का इंतजार कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 108 की बात हो तो यहाँ पर दुच्चियों का नाम लिया जाता है, इसे सियनिया का कलाकार कहा जाता है, सियनिया की चित्रकला का पितामह कहा जाता है। ये आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण है जो आपके लिए यह है भैया, महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर 109 की बात किया जाए, कलर थोड़ा सी, क्वेश्चन नंबर 109 की बात किया जाए, कह रहा है कि किस कला का जन्म, कह रहा है किस कला का जन्म गोथिक शैली से हुआ है। यहाँ पर गोथिक शैली की बात की गई है। आपको मालूम होगा गोथिक शैली की बात हो वो अपने किस कार्य के लिए जानी जाती है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। कह रहा है किस कला का जन्म गोथिक शैली से हुआ है, रोमांसवादी कला का, राकोको कला का, यथार्थवादी कला का या पुनर्जागरण कला का। इनमें से क्या सही होगा? 109 नंबर क्वेश्चन का जल्दी बताएँ। तो गोथिक कला की बात हो तो आपके जानकारी के लिए बता दें भैया, जब भी गोथिक कला की बात की जाती है, गोथिक शैली की बात हो तो इस शैली से पुनर्जागरण कला का जन्म होता है, ये आपको मालूम होना चाहिए। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको आप लोग क्लियर कर लीजिए।
अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 110, कह रहा है किस कलाकार ने आत्महत्या कर ली थी? कौन सा कलाकार ऐसा था कि जो आत्महत्या कर ली थी? वानगो साहब थे या कुर्बे साहब थे, यामिनी राय या अमृता शेरगिल? तो किसका नाम लिया जाएगा यहाँ पर, जल्दी से बताएं, किस कलाकार ने आत्महत्या कर ली थी? यहाँ पर भैया कलाकार की बात हो तो वानगो साहब ने आत्महत्या की थी, ये आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। आत्महत्या की बात हो तो यहाँ पर वानगो साहब की बात हो। अब वानगो साहब की बात है, आपको दो चीज़ क्लियर होना, होना चाहिए। एक तो इनका जन्म, दूसरा इनकी जो मृत्यु है कब हुई, तीसरा कहाँ पर जन्म हुआ, इनकी कुछ महान कलाकृतियों का नाम। ये सारी चीज़ें आपको बड़े अच्छे से क्लियर होना चाहिए। बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, ऐसी चीज़ों को बड़े अच्छे से देखना चाहिए, समझना चाहिए। आगे हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 111 की तरफ। आपके सामने यहाँ पर है, एक बार मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये क्लास कैसी लग रही है, अच्छी लग रही है या नहीं लग रही है। अब भैया यहाँ पे बात करते हैं, कह रहा है कि 111 नंबर क्वेश्चन की बात किया जाए। 111 नंबर क्वेश्चन की जब मैं बात करता हूँ तो वहाँ पर एक्शन पेंटिंग के लिए, एक्शन पेंटिंग के जनक के रूप में किसका नाम लिया जाता है? जैक्सन पोलाक का, प्लेटो का, अरस्तु का या इनमें से कोई नहीं? जल्दी बताएं, एक्शन पेंटिंग की बात हो तो यहाँ पर किसका नाम लिया जाएगा? एक्शन पेंटिंग की बात हो तो यहाँ पर जैक्सन पोलाक का नाम लिया जाएगा। जैक्सन पोलाक सही है। अब यहाँ पर जैक्सन पोलाक साहब की बात है, ये कहाँ से संबंधित कलाकार हैं? अमेरिका से हैं, आपको ये भी मालूम होगा। अमेरिका की बात हो तो वहाँ पर 1920 में एक ग्रुप की स्थापना की गई थी जिसका नाम था लैटिन। कौन सा था? लैटिन ग्रुप। ये अपने किस कार्य के लिए जाना जाता है, ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताएं। ऐसी चीज़ों को बड़े ध्यान से पढ़ना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। अगला क्वेश्चन है भैया 112 नंबर क्वेश्चन आप देख रहे होंगे, कह रहा है कि दया याचना अजंता के किस गुफा में बनाया गया? दया याचना की बात हो, अजंता की किस गुफा में इसको चित्रित किया गया? गुफा संख्या 10 में, गुफा संख्या 11 में, गुफा संख्या 2 में या गुफा संख्या 3 में? दया याचना की बात हो, आपकी जानकारी के लिए बता दें, यह जो है अजंता की गुफा संख्या 2 में बनाई गई। यहाँ पर अजंता की बात है, यहाँ पर टोटल 30 गुफाओं का समूह है, जिनमें 5 गुफाएं चैत्य हैं और 25 गुफाएं विहार हैं। चैत्य की बात किया जाए तो टोटल 9 10 उन्नीस, छब्बीस और उनतीस, ये पांच गुफाएं चैत्य गुफा के रूप में जानी जाती हैं, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। इसी के तरीके से बात किया जाए, जब हम चर्चा करते हैं भैया अजंता की, अजंता जो है किस नदी के किनारे है, किस राज्य में है, कहाँ पर है, इसका आकार कैसा है, ये सारी बातें आपको क्लियर होनी चाहिए। गुफा संख्या, ओह, चित्र नंबर, क्वेश्चन संख्या तेरह की बात किया जाए, कर रहा है कलाकार की बात है। राम कुमार की मृत्यु हुई किस सन में हुई? 2008 में, 2009 में, 2012 में या 2018 में? अब यहाँ पर राम कुमार जी की बात की गई है, आपको मालूम होगा राम कुमार जी की मृत्यु 2018 में होती है। इन्हें वाराणसी चित्र श्रृंखला के लिए इनका नाम लिया जाता है। इनका जन्म कब हुआ ये चीज़ मुझे बता देना नोट डाउन करके। इसके साथ साथ इनको कौन कौन सा पुरस्कार और कब कब मिला ये भी थोड़ा से समझा देना और बता देना कमेंट बॉक्स में लिख करके। अगला क्वेश्चन आपके लिए क्वेश्चन नंबर चौदह बात कर रहा है, खेत में महिला नामक चित्र के चित्रकार कौन है? खेत में महिला नामक चित्र के चित्रकार कौन है? सतीश गुजराल साहब, बीसी सन्याल, यामिनी राय या इनमें से कोई नहीं। खेत, खेत में महिला की बा-, महिला की बात किया जाए, क्वेश्चन नंबर 114 की हो रही है। यह कलाकृति बीसी सन्याल की बहुत ही प्रसिद्ध कलाकृति है, ये आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। यहाँ पर बी ऑप्शन सही होता है, इसको आप लोग टिक कर लीजिए। अगला क्वेश्चन हम बात करते हैं भैया, क्वेश्चन नंबर 115 की बात हो तो आप लोग देख रहे होंगे यहाँ पर 115 क्वेश्चन दिया हुआ है। 115 की बात करते हैं, कह रहा है पनिहारी नामक कला जो चित्र है बेटा किस चित्रकार का है? अमृता शेरगिल का है, यामिनी राय का है, राजा रवि वर्मा का है या श्याम बिहारी अग्रवाल का है? जल्दी से बताएं इसमें से पनिहारिन नामक चित्र के चित्रकार के रूप में किसका नाम लिया जाएगा? क्वेश्चन नंबर 115। पनिहारिन की बात किया जाए तो यह कलाकृति अमृता शेरगिल की है। अमृता शेरगिल की बात किया जाए भैया, 1913 में इनका जन्म होता है, कहाँ पर? बुडापेस्ट हंगरी में। 1941 में इनकी मृत्यु होती है, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। इसी के साथ 1934 ईस्वी में, कब? 1934 में अजंता और एलोरा की गुफाओं का भ्रमण करती हैं, जिसका प्रभाव इनके जीवन पर विशेष रूप से पड़ता है। इसी की वजह से ये भारत में रहने का निर्णय करती हैं, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। इसी के साथ साथ अमृता शेरगिल के बहनेरी भाई जो थे, वो बहनेरी मतलब इनके बहन के पुत्र के रूप में किसका नाम लिया जाता है, जिनकी अभी हाल ही में दिल्ली में मृत्यु हुई है, मुझे कमेंट करके बताना। इनके बहन का नाम था इंदिरा शेरगिल। अगला क्वेश्चन है भैया, सोलह नंबर क्वेश्चन देख रहे होंगे कि पक्षी नामक चित्र के चित्रकार कौन है। जो पक्षी नामक चित्र है उसके चित्रकार के रूप में किसका नाम लिया जाता है, ये चीज़ आप लोग जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखें। S H Raza, F N Souza, N S Bendre या रविन्द्रनाथ टैगोर। यहाँ पर पक्षी नामक की बात है, पक्षी की बात है। इसके जो चित्रकार के रूप में नाम लिया जाता है रविन्द्रनाथ टैगोर जी का लिया जाता है। रविन्द्रनाथ टैगोर की बात हो तो इनका जन्म कब हुआ, इनकी मृत्यु कब हुई, ये दोनों पॉइंट आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिखना है, लिख करके मुझे बताना है। इसी के साथ साथ इनकी जो पेरिस में फर्स्ट एग्जीबिशन हुई थी वो किस सन में हुई थी, ये भी मुझे लिख करके आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। अगला क्वेश्चन है सत्रह नंबर क्वेश्चन की बात किया जाए, नए पुराने नामक चित्र के चित्रकार कौन है? असित कुमार हलदार, यामिनी राय, क्षितिनाथ मजूमदार या नंदलाल बोस साहब। जल्दी से बताएँ यहाँ पर नए पुराने नामक चित्र के चित्रकार के रूप में किसका नाम लिया जाता है। नए पुराने की बात किया जाए तो यहाँ पर असित कुमार हलदार का नाम लिया जाता है। ये आपको बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। असित कुमार हलदार साहब की बात हो तो इनके विषयगत बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही सुंदर क्वेश्चन पुटअप किए जाते हैं। असित कुमार हलदार की बात हो तो आपको मालूम होगा कि जब असित कुमार हलदार की बात की जाए तो इनका जन्म कब हुआ, मृत्यु कब हुई। इसके साथ साथ लखनऊ कला विद्यालय में कुछ चीज़ें मैं बता दे रहा हूँ। 1925 ईस्वी में फर्स्ट इंडियन प्रधानाचार्य के रूप में इनकी नियुक्ति होती है। लखनऊ कला विद्यालय में कहाँ से आते हैं? जयपुर आर्ट कॉलेज से आते हैं, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। लखनऊ कला विद्यालय की स्थापना कब हुई थी? 1911 ईस्वी में हुई थी। लखनऊ की बात है, लखनऊ में सबसे बड़े म्यूरल की बात किया जाए तो उस म्यूरल के कलाकार कौन हैं, जिसमें लगभग तेरह हजार टाइलों का प्रयोग किया गया है और इसकी रचना किस सन में की गई, ये चीज़ ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके आप लोग बताएं। ऐसी चीज़ों को जब आप लोग पढ़ते हैं, चर्चा करते हैं तो बहुत ही मज़ा आता है। तो ऐसी चीज़ों को थोड़ा से अच्छे से कमेंट बॉक्स में लिखें। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। अट्ठारह की बात करें, यहाँ पर अट्ठारह की बात किया जाए भैया तो आपको दिख रहा होगा, कह रहा है कि प्रसिद्ध चित्र क्या हरा और सुवर्ण किसका है? जो हरा और सुवर्ण नामक चित्र है किसका है? डीपी रायचौधरी का, हिरण्यम राय का, के के हेब्बर का, या इनमें से कोई नहीं। उन्नीस एक सौ अट्ठारह नंबर क्वेश्चन की बात किया जाए तो इसका जो है क्या सही होगा? हरा और सुमन की बात किया जाए तो इसके कलाकार बेटा के के हेब्बार साहब हैं। के के हेब्बार साहब हैं, इनकी एक कलाकृति है जो बांग्लादेश पर आधारित है। उस कलाकृति का क्या नाम है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख करके बताएं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात किया जाए तो उन्नीस की बात है, कह रहा है कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय में दृश्य कला विभाग की स्थापना कब की गई? का उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बासठ या उन्नीस सौ सैंतालीस। इलाहाबाद विश्वविद्यालय की बात की जा रही है। यहाँ पर उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में इलाहाबाद विश्वविद्यालय में कला विभाग की स्थापना कह सकते हैं, ललित कला विभाग की स्थापना जो है वो क्षितिनाथ मजूमदार के प्रयासों से की गई और प्रथम अध्यक्ष के रूप में क्षितिनाथ मजूमदार को वहाँ पर नियुक्त किया गया। लेकिन बात है यहाँ पर दृश्य कला विभाग की। दृश्य कला विभाग भी उसी समय स्थापना हुआ उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में। यहाँ पर भैया उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी की बात है। उन्नीस सौ बयालीस से आपको कई चीज़ याद आना चाहिए, जैसे क्या क्या याद आना चाहिए मैं आपको बता रहा हूँ, आप भी ध्यान दीजिए, कमेंट बॉक्स में लिखिए। यहाँ पर उन्नीस नंबर क्वेश्चन की बात थी उन्नीस सौ बयालीस। आपको मालूम होगा दिल्ली कला विद्यालय की स्थापना, दिल्ली आर्ट कॉलेज की स्थापना उन्नीस सौ बयालीस में हुई थी। इलाहाबाद में दृश्य कला विभाग की स्थापना, ललित कला विभाग की स्थापना भी उन्नीस सौ बयालीस में हुई थी। इसी के साथ साथ बहुत सारे कलाकृतियों का, आंदोलनों का भी यहाँ पर प्रयोग किया गया, इसके साथ किया गया, ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में आप लोग लिख करके बताएं। क्वेश्चन नंबर बीस है, यामिनी राय की मृत्यु कब हुई? यामिनी राय जी की बात हो, कह रहा है कि मृत्यु कब हुई? उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ छियासठ या उन्नीस सौ चौंसठ। तो यहाँ पर यामिनी राय जी की बात है, इनके मृत्यु की बात है। तो आपको मालूम होगा यामिनी राय जी की बात हो तो इनकी मृत्यु उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। ये चीज़ आप लोग बिल्कुल क्लियर कर लीजिए, नोट डाउन कर लेना। अब यामिनी राय जी की बात है, ये लोक कला से प्रभावित कलाकार हैं। इनका जन्म कब और कहाँ हुआ था ये चीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख करके बताएं। अगला क्वेश्चन है question number twenty one. Twenty one question number की बात किया जाए, कह रहा है कि भैया युद्ध की विभीषिकाएं नामक चित्र के चित्रकार कौन है? रेम्ब्रा हैं, पिकासो हैं, या गोया हैं, या ब्राक हैं। उन्नीस सौ इक्कीस की बात, एक सौ इक्कीस की बात हो तो यहाँ पर युद्ध की विभीषिकाएं, जल्दी से बताइए आप लोग यहाँ पर कौन सा क्या सही है। तो यहाँ पर गोया का नाम लिया जाएगा, ये गोया की कलाकृति है। अब यहाँ पर गोया की बात है तो इनका जन्म कब हुआ इनकी मृत्यु कब हुई, दोनों चीज़ आप लोग लिखें और इसके साथ साथ ये भी लिखें कहाँ पर जन्म हुआ और कहाँ पर मृत्यु हुई। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, बाईस नंबर क्वेश्चन की बात किया जाए, कह रहा है कि तुर्की हमाम खाना के चित्रकार हैं। कौन है? अंग्र हैं कि गोया हैं कि पिकासो हैं कि माइकल एंजेलो हैं? तुर्की हमाम खाना की बात किया जाए भैया, कह रहा है कि इसके कलाकार के रूप में किसका नाम लिया जाता है? तो अंग्र साहब का नाम लिया जाता है। किसका लिया जाता है? अंग्र साहब का नाम लिया जाता है। ये आपको मालूम होना चाहिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है और आपको याद भी रखना चाहिए। ऐसे क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा पूछे जाते हैं। तुर्की हमाम खाना अंग्र की कलाकृति है। 123 बात हो, लैक्स जैक्स लुइस डेविड का जन्म कब हुआ? सत्रह सौ अड़तीस, सत्रह सौ अट्ठावन, सत्रह सौ अड़सठ या सत्रह सौ अड़तालीस। तो यहाँ पर क्या सही होगा जल्दी से बताएँ। वन ट्वेंटी थ्री की बात किया जाए तो इसका जो जन्म होता है बेटा सत्रह सौ अड़तालीस में होता है, इसको आप लोग टिक कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी फोर, फ्रांस हाल का जन्म कब हुआ? पंद्रह बयासी, सोलह बयासी, पंद्रह बहत्तर या पंद्रह अड़तालीस। तो यहाँ पर फ्रांस हाल्स हाल साहब की बात है, तो इसका जन्म पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में होता है। ये चीज़ आप लोग बिल्कुल क्लियर करिए। अगला क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके लिए। देखा जाए कि यहाँ पर जो चर्चा की गई है, लुकिपस की कन्याओं का शीलभंग नामक कलाकृति के कलाकार कौन है? रूबेंस है, रेम्ब्रा है, अंग्र है या पिकासो है? जल्दी से बताएँ यहाँ पर क्या सही होगा। लुकिस की कन्याओं का शीलभंग की बात किया जाए, यहाँ रूबेंस का माना जाता है। अब यहाँ पर मुझे दो चीज़ बताइए, इसका जन्म कब हुआ, इसकी मृत्यु कब हुई? जी, मैं इसलिए इतने सारे क्वेश्चन आपको साथ में देता हूँ कि आप 25 क्वेश्चन के साथ साथ कम से कम सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन को कवर करिए। और जब आपका अचेतन बिल्कुल सही रूप से काम करने लगता है तो ये मान लेना कि आप कामयाबी की डगर पर बढ़ रहे हो। एक चीज़ और भी रखिए, आप सुबह उठिए, एक एम फिक्स करिए, उसको पूरा करने में पूरा जी जान लगा दीजिए, पूरा दिन लगा दीजिए, लेकिन वो पूरा करके ही सोइए आप। और देखिए आपके लाइफ में, आपके जीवन में एक बहुत बड़ा सा परिवर्तन आपको देखने को मिलेगा। ठीक है दोस्तों, अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।